कहने के लिए प्रदर्शन सरकार के नई कृषि कानून के खिलाफ है, बट किसानों की जो रियल प्रॉब्लम है, किसानों की फसल की कॉस्ट है, जो आज़ादी के पचहत्तर साल बाद भी किसानों को उचित नहीं मिल रहा है। Hello, I am Mrunal Lagdan, welcome to my YouTube channel Street Language. Thanks for joining me. बढ़ते हमारे फर्स्ट एक्ट की तरफ। Trade and commerce promotion and facilitation act 2020, कृषि उत्पादन व्यापार और वाणिज्य तरक्की और सेवा नियम 2020। तो इस एक्ट में सेंटेंस का मतलब ये हुआ, किसानों को उनकी फसल का व्यापार बढ़ाने में प्रमोट करना है, आई मीन किसानों को बढ़ावा देना है। सेकेंड, किसानों को फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करनी है, बट जिस भी फैसिलिटीज़ की किसान को नीड होगी वे सब फैसिलिटीज़ किसान को प्रोवाइड की जाएगी। अब मोस्ट ऑफ द किसान को ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटीज़ होती है आई थिंक, बट इसके अलावा जिस भी फैसिलिटीज़ की किसानों को नीड होगी वे सब फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएगी। ओके, तो बट ये promotion and facilitation producing trade and commerce इन दोनों में ही प्रोवाइड करनी है। सो कुल मिलाकर किसानों की तरक्की के लिए किसानों की सेवाएं देनी है। किसानों को चॉइस के मामले में फ्रीडम मिला है। अब किसान जहाँ चाहे जिसे चाहे उसे अपनी फसल जाके बेच सकता है, बट इसके पहले नहीं बेच सकता था किसान अपनी फसल जहाँ चाहे जिसे चाहे उसे। बिकॉज ऑफ एपीएमसी किसान अपनी फसल जाके एपीएमसी में ही बेच सकता था। एपीएमसी मतलब एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, जिसे हम कृषि मंडी भी कहते हैं। मतलब आई मीन जहाँ किसान अपनी फसल जाके बेचता है वही एपीएमसी। ओके, सो प्रॉब्लम ये थी, सिर्फ एपीएमसी प्रॉब्लम थी, एक ही ऑप्शन था किसान के पास। बट अभी किसान एपीएमसी के अलावा जहाँ चाहे उसे बेच सकता है। बट और एक प्रॉब्लम थी किसानों को कि किसान सिर्फ अपने ही एरिया के एपीएमसी मंडी में जाके बेच सकता था फसल। आई मीन जिस डिस्ट्रिक्ट के अंडर वो रहता है, एक तो अपने डिस्ट्रिक्ट में बेच सकता था या अपने एरिया जो भी हो, दूसरे स्टेट में बेचना इलीगल था या अदर डिस्ट्रिक्ट में बेचना इलीगल था। तो ये सब ऑप्शन किसानों के लिए खुल चुके हैं। सो ये है कुल मिलाकर इस एक्ट का aim. The farmer empowerment and protection agreement on price insurance and farm service नियम 2020, कृषि अधिकार व सुरक्षा मूल्य पर समझौता का आश्वासन और कृषि सेवाएं नियम 2020। तो इस एक्ट का एम क्या है? अब किसान समझौता करके कृषि करेगा छोटी बड़ी प्राइवेट कंपनी के साथ मिलकर, इसे ही हम कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करते हैं। सो इस एक्ट का एम कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग है। So empowerment and protection agreement on price insurance and farm service इन दोनों में देना है। हम first agreement on price insurance के बारे में समझते हैं। एग्रीमेंट ऑन प्राइस इंश्योरेंस मतलब अगर किसान समझौता करके कृषि करेगा, आई मीन कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग करेगा किसी कंपनी के साथ मिलकर, तो किसान को उसकी फसल की जो प्राइस मिलनी चाहिए, आई मीन किसान को उसकी फसल की जो मुनाफा मिलना चाहिए, ओके, उस मुनाफा की गारंटी मिलेगी किसान को। Okay, so agreement on price insurance की गारंटी मिलेगी।
सेकेंड farm सर्विस अब किसान जिस भी कंपनी के साथ मिलकर कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग करेगा या करता है तो किसानों को खेती करने के लिए जिन भी चीज़ों की आवश्यकता रहेगी, वे सब सुविधाएँ किसानों को मिलेगी। आई I mean mean, वे सब सुविधाएँ कंपनी किसानों को देगी या किसान कंपनी को ही सुविधा मांग सकता है। बिकॉज़ ये अधिकार मिला है एम्पावरमेंट एंड प्रोटेक्शन ये अधिकार मिला है किसान को कि वो सुविधा मांग सकता है कंपनी को ओके बट ये ऑब्वियसली अब किसान कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग करेगा कंपनी के साथ मिलकर। सो, तो ये भी हो सकता है कि कंपनी वे सब सुविधाएँ देगी ही क्योंकि कंपनी और कंपनी के बीच कंपटीशन बना रहेगा। वो कंपनी अच्छी सुविधाएँ दे रही है तो किसान उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग करेगा। तो शायद हो सकता है कि कंपनी देगी ही और किसान भी मांगेगा इस कंपनी के साथ मिल नहीं तो उस कंपनी के साथ किसान कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग करेगा। सो farm सर्विस मतलब किसानों को सुविधाएँ मिलेगी। आई I mean mean, किसानों को सुविधाएँ देगी कंपनीज़ हमारा थर्ड Act है जो कि आखिरी Act है the essential commodity amendment act twenty twenty आवश्यक खाद्य वस्तु में सुधार नियम 2020 अब इस Act का उद्देश्य यह है अब आवश्यक खाद्य वस्तु का भंडारण कोई भी कर सकेगा। खाद्य वस्तु का भंडारण का फ्रीडम अब सबको मिला है अब आवश्यक खाद्य वस्तु का भंडारण कोई भी कर सकेगा। बट ये Act इसके पहले भी बन चुका था हमारे फ़र्स्ट पीएम पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के अंडर में 1955 में। तब इसका एम आई मीन तब इसका उद्देश्य इसके अपोजिट था। तब आवश्यक खाद्य वस्तु का भंडारण कोई ना कर सके इसके लिए Act बनाया था। सो, अभी नए Act के थ्रू इस Act के थ्रू अब आवश्यक खाद्य वस्तु का भंडारण कोई भी कर सकेगा। आई होप आपको तीनों Act समझ गए ना मोस्ट इंपॉर्टेंट kisano ki mange kya hai? किसान क्या चाहते हैं सरकार से? किसान यही चाहते हैं कि आप तीनों कानून को रद्द कर दीजिए। आपको जो भी चेंजेस करने हैं जो भी सुधार करने हैं आप M S P minimum support price उस पर कीजिए, क्योंकि सारा खेल ही एम एस पी का ही है। किसान एक्चुअल में चाहते भी है कि आप एम एस पी उस पर ही चेंजेस कीजिए या उस पर सुधार कीजिए। सो, क्योंकि हमारे देश में पावरफुल इंसान ही सर्वाइव कर पाता है। अगर कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग होती है तो as a company powerful role play role play करेगी, क्योंकि हमारे देश में पावरफुल इंसान ही अच्छे से सर्वाइव कर पाता है। और क्योंकि कानून मकर जाल की तरह होता है, अगर पावरफुल इंसान उसमें जाल में फंस गया तो जाल तोड़ के भाग जाएगा, बट कमज़ोर व्यक्ति गरीब फंस जाएगा और मारा जाएगा। बट किसी का ऐसा मानना है कि ये तीनों Act अच्छे हैं, किसी का ऐसा मानना है कि बुरे हैं, बट मोस्ट इम्पॉर्टेंट मायने ये सब नहीं रखता क्या है क्या गलत है, मायने ये रखता है कि किसान क्या चाहते हैं। क्योंकि डॉक्टर और मरीज दोनों ही अप अपनी इसमें अड़े, डॉक्टर हमारे सरकार और किसान हमारे मरीज। अगर कोई मरीज दवा नहीं लेना चाहता है तो आप उसे ज़बरदस्ती क्यों खिलाना चाहते हो? समझ रहे हो आप?
सो, अगर किसानों की मांगे जो है, किसान जय आई मीन किसान जो भी चाहते हैं वो कर देना चाहिए। मुझे नहीं पता बाद में क्या ये सब थ्योरी है, सभी अनुमान लगा रहे हैं, मैं भी अनुमान ही लगा रहा हूँ। बट हमने एक टाइप का देश का नमक चुकाया है टैक्स पे करके, बट किसानों का नहीं। आई थिंक मैं श्योर हूँ तो किसानों का तो नहीं चुकाया मैंने, ना किसी ने भी चुकाया होगा। आई होप आपको पूरा video अच्छे से समझ में आ गया हो, अच्छा लगा हो। Thank you so much पूरा video देखने के लिए।